हमारे एक चाचा हैं गांव में, बहुत दिनों से नाराज़ थे, कह रहे थे कि वीडियो नहीं आ रहा है। कल शाम का वीडियो जब सर्कुलेशन में गया तो फ़ौरन उन्होंने फ़ोन किया, बातचीत हुई, बहुत दिलचस्प बातचीत थी। तो आज का वीडियो उन्हीं की जो गुफ्तगू है उससे इंस्पायर्ड है। तो आ, कहने लगे यार तो हमारे बादशाह के बारे में कोई तकरीर क्यों नहीं करता? बादशाह यानी वो हमारे बहुत सारे लोग अभी बुज़ुर्ग हैं जो प्राइम मिनिस्टर को बादशाह बोलते हैं, और तकरीर यानी ये जो ब्लॉग आप सुन रहे हैं इसको कहते हैं बादशाह के बारे में तकरीर क्यों नहीं करता? मैंने कहा मैं तो अक्सर करता रहता हूँ, लेकिन आप बताएं आपके जहन में कोई ख़ास बात है? कहते तुम्हें अंदाज़ा है कि जो बरतानिया का बादशाह है उसको ख़ुद तक को बड़ी बीमारी हो गई है, बड़ी बीमारी यानी कोरोना वायरस, और हमारे बादशाह ने हम जैसे गरीब और पसमानदा लोग हैं वहाँ तक भी बीमारी को नहीं आने दिया, हमें तक बचा के रखा हुआ। कहते ये कोई बड़ी बात नहीं है। मैंने कहा बात तो बहुत बड़ी है चाचा, लेकिन मामला ये है कि आप भी उसी ट्राइब से तल्लुक़ रखते हो जो पढ़े लिखे लोग हैं, फेसबुक पे या यूट्यूब पे लाइक मार के कहते हैं good job, very good video, very nice video, लेकिन देखते नहीं है। मैंने कहा आज इसी के बारे में तो मैंने बात की है। कहते चलो ठीक है, आज बादशाह ने एक बड़ा बयान जारी किया, उस बयान के बारे में बात करो। तो बयान के बारे में बात कर लेते हैं। मेरा नाम ज़फ़र चौधरी है। हमारे घर में टीवी पे न्यूज़ नहीं देखी जाती है, ये घर के अंदर एक एग्रीड फैसला हमने किया हुआ है। एक बेटी ने ट्रिगर की थी ये बात कि ये शाउट करते हैं, मुझे डर लगता है उसकी वजह से। तो हमने कहा कि हम अपने फैमिली इंडिविजुअल लेवल के ऊपर अपनी मेंटल हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए टीवी पर न्यूज़ कभी नहीं देखा करेंगे। अखबारात में देखा कुछ ख़ास ज़्यादा जिक्र नहीं था, मुझे लगा चाचा ने कल ये रेडियो पे कहीं सुना होगा। फिर ट्विटर पे जाके देखा तो मुझे अंदाज़ा लगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल शाम को एक उनका जो पीएमओ का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उस पर प्राइम मिनिस्टर साहब का बयान आया, जिसमें उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस का कोई race, religion, colour, creed, boundaries ऐसी कोई चीज़ नहीं है, लिहाजा हमें आपस में डिवीजन, डिवाइड नहीं करना चाहिए और ये एक टुगेदरनेस इसमें होनी चाहिए, इकट्ठे मिलकर इसके ख़िलाफ़ हमें लड़ाई लड़नी चाहिए। इस बयान की 28 मार्च से लेकर आज तक मुसलसल इंतज़ार था कि यह बयान आ जाए और वो लोग जो मुल्क के अंदर मुल्क के दुश्मन हैं, जो कोरोना को कभी मज़हब या कुछ भी बना देते हैं, उनको मैसेज मिल जाए कि मुल्क की ये पॉलिसी नहीं है, ये चंद बिगड़े हुए लोगों की पॉलिसी हो सकती है। बहुत ही रीअश्योरिंग और बहुत इम्पॉर्टेंट मैसेज प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से पूरे मुल्क के नाम आ गया, लेकिन थोड़ा सा ये लेट हो गया आने में। ये अट्ठाईस मार्च को असल में ये मामला हुआ था जब वो निज़ामुद्दीन मरकज़ से ख़बर निकलने लगी, तब से लेकर तीन अप्रैल तक सिर्फ हैश टैग कोरोना जहाद जो है वो ट्विटर के ऊपर तीन लाख बार उसको इस्तेमाल किया गया है, तीन लाख बार ट्वीट किया गया है हैश टैग कोरोना जहाद। और उसके बाद इसी दौरान यानी छः सात दिन के दौरान 165 मिलियन टाइम्स इस पर डिस्कशन हुई है छः सात दिन के अंदर। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये भी शुक्र है कि इन दिनों में लॉकडाउन चल रहा था तो law and order problem prevent होगी, वरना जो पहले हालात दिल्ली में बने थे शायद हालात वैसे ही दोबारा ना आ जाते। प्राइम मिनिस्टर साहब क्लैरिफाई कर देते हैं जब भी कोई चीज़ होती है, वो रीअश्योर पूरे मुल्क को बता सकते हैं कि ये मुल्क की पॉलिसी नहीं है, ये जो लोग हैं उन तक मैसेज चला जाए कि वो इन चीज़ों में इंडल्ज ना करें। इसी तरह से उन्होंने पहले भी एक बार जब दिसंबर में ये जो सिटीज़नशिप अमेंडमेंट एक्ट के ऊपर बहुत वबाल मच रहा था पूरे मुल्क में, बाद में तो उसने एक बड़ा अगली टर्न ले लिया, लेकिन तेईस दिसंबर को प्राइम मिनिस्टर 2019 को प्राइम मिनिस्टर साहब रामलीला मैदान में आए, वहाँ पे उन्होंने तकरीर की और उन्होंने बड़ी अच्छी बात की, पूरे मुल्क के सारे मुसलमानों तक उन्होंने रीच आउट किया, उन्होंने एश्योरेंस दी कि किसी को भी ये सो, सोचने की समझने की भी ज़रूरत नहीं है कि इसमें बिल में किसी किस्म की कोई डिस्क्रिमिनेशन है या किसी के ख़िलाफ़ है ये। और उन्होंने बताया कि आपको वर्गलाया जा रहा है, आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, बल्कि फैक्ट ऑफ the matter ये है कि हमारे जो मुस्लिम ममालिक के साथ दोस्ती है आज के दौर में, वो तारीख़ में सबसे बेहतरीन तल्लुकात हैं हमारे ईरान के साथ, इराक़ के साथ, सऊदी अरबिया के साथ, जॉर्डन के साथ, यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ, और यहाँ तक कि फ़लस्तीन का भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने ख़ुद नाम लिया। ये बताया कि इन मा, मालदीव्स का नाम लिया, बांग्लादेश का नाम लिया, उन्होंने कहा कि इन सारे मुल्कों के साथ हमारी कितनी बेहतरीन दोस्ती है। ये बात बिल्कुल फैक्ट है और प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं ज़ाहिर है फैक्ट ही होगी, लेकिन एक हिस्टोरिकल डाटा भी है इसका। पोस्ट 1947 अगर आप देख लें, जो हमारे सबसे बेहतरीन दोस्त अभी तक इमर्ज होकर आए हैं, ये गल्फ़ कंट्रीज़ हैं, जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, वो इनके साथ इस लेवल की हमारी कभी दोस्ती नहीं थी, और आज जिस लेवल की हमारी इनके साथ दोस्ती है, इस लेवल के ऊपर हमारी दुनिया में और किसी मुल्क के साथ दोस्ती नहीं है। अभी प्राइम मिनिस्टर अवामी जलसों में भले ही लोगों को इंट्रोड्यूस करवाते हों कि meet my friend Donald Trump या बोरिस जॉनसन या व्लादिमीर पुतिन या बेन्यामिन नेतन्याहू या शी जिनपिंग, लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर साहब के बेहतरीन दोस्त हैं वो आपको एविडेंस भी उसका मिलता है कदम कदम पे। वो हसन रूहानी हैं, वो मोहम्मद महमूद अब्बास हैं, वो प्रिंस सुलेमान हैं, ये इस तरह के ये जो सारे लोग हैं ये प्राइम मिनिस्टर साहब के सबसे बेहतरीन दोस्त हैं। जब जम्मू कश्मीर का मामला था, आर्टिकल 370 का मामला था, तो उस पर एक सबसे बड़ा इशू पहली सरकारों के स्टेटस को को तब्दील करने के लिए और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को रिकास्ट करने के लिए कोई भी सरकार पहले ये जुर्रत नहीं पा सकती थी कि इसमें क्या किया जा सकता है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि इंटरनेशनल लेवल के ऊपर इसके ये कश्मीर में पुलिस लगानी, फ़ौज लगानी, लॉकडाउन करवाना, शटडाउन करवाना दो तीन महीने के लिए ताकि कोई लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम ना बने, ये तो हर हर एक गवर्नमेंट कर सकती है। कोई नई फ़ौज थोड़ी इन्वेंट हुई है यहाँ पे या कोई नई पुलिस थोड़ी इन्वेंट हुई है, ये तो मुल्क का असासा है, ये तो हमेशा रहता है। आपकी पॉलिसी मेकिंग, आपकी स्ट्रेटेजिक थिंकिंग, प्लानिंग वो मैटर करती है।
पहली सरकारों को ये खदशा था कि अगर हम ऐसा करते हैं तो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर इसका फॉल आउट क्या होगा, इसकी बैकलैश क्या होगी। मोदी साहब ने जो उनकी पहली टर्म थी उन्होंने उसमें उन्होंने रीच आउट किया, सारी मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ बेहतरीन तल्लुकात बनाए। और अब ये जो वेस्ट से मुस्लिम मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, मिडल ईस्ट वाले हैं ज़्यादातर, जो गल्फ़ कंट्रीज़ वाले, ये वेस्ट से बिल्कुल उकताए हुए हैं, बहुत तंग पड़े हुए हैं। ये कहते हैं उन्होंने हमारा इस्तेमाल भी किया, बाद में कहीं हमें ये हमें टेररिस्ट बना देते हैं, कहीं पे हमें पार्टनर बना देते हैं। वो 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 भी एक लीडरशिप की तलाश में है। मोदी साहब एक्चुअली उस प्रोसेस में निकल पड़े कि इनको लीडरशिप प्रोवाइड की जाए और एक ऑल्टरनेट लीडरशिप जो है दुनिया की वो इमर्ज हो। अब यानी जॉर्डन के बादशाह को दिल्ली लेकर आए, यहाँ पे उनका एक बहुत बड़ा जलसा करवाया और उसमें जो है कि एक इंडिया के और जॉर्डन के किस तरह से शेयर्ड एथोज हैं टेररिज्म के ख़िलाफ़, उसके बारे में बात की। कुरान से स्क्रिप्चर्स कोट किए दोनों ने। इसराइल के साथ तल्लुकात बेशक बनाए रखे हुए हैं, लेकिन फ़लस्तीन को किसी तरीके से डंप नहीं किया। मुझे याद है कि जिस दिन हसन रूहानी पहले वो साउथ इंडिया हैदराबाद में या बेंगलोर में आए थे, उसके बाद दिल्ली में आए, प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई। उस दिन मरहूम सुषमा स्वराज साहिबा जो फॉरेन मिनिस्टर थी वो उस दिन सऊदी अरबिया में थी। यानी आप बैलेंस ऑफ रिलेशनशिप देखो कि दुनिया में आप देखें कि जो सऊदी अरबिया के दोस्त हैं वो ईरान के दोस्त नहीं हो सकते एंड वाइस वर्सा। इंडिया की ईरान के साथ भी दोस्ती है, सऊदी अरबिया के साथ भी दोस्ती है। जो इसराइल के साथ दोस्त हैं वो फ़लस्तीन के दोस्त नहीं हो सकते, इंडिया की वहाँ पे भी दोनों के साथ दोस्ती है। इस तरह से अब कतर एक इमर्जिंग पावर थी और बहुत सारी जो गल्फ़ कॉरपोरेशन कंट्रीज़ हैं उन्होंने कतर के साथ अपने तल्लुकात ईरान की वजह से ख़राब किए, लेकिन इंडिया ने कतर के साथ भी अपने तल्लुकात बहुत बेहतरीन बना कर रखे। और जब वहाँ पर जाते हैं प्राइम मिनिस्टर, बहुत सारी कंट्रीज़ ने, मालदीव्स ने और बहरीन ने तो प्राइम मिनिस्टर को ऑनर भी किया। ये एक कैलकुलेशन थी कि जब वक्त आएगा तो उस वक्त ये माना जाता था कि ये पाकिस्तान के दोस्त हैं, जैसे सऊदी अरबिया के लिए माना जाता था कि डिप्लोमेसी की हिस्ट्री में ऐसा कोई पैरेलल नहीं है जो तल्लुकात सऊदी अरबिया और पाकिस्तान के दरमियान है। जब आर्टिकल 370 का मामला आया, डोनाल्ड ट्रंप ने उस किस्म का साथ नहीं दिया प्राइम मिनिस्टर साहब का। वो कभी हॉट कभी कोल्ड इसी तरह से ब्लो करते रहे। यूके ने भी वैसे उस तरह से साथ नहीं दिया, रशिया ने भी बहुत बेहतरीन साथ उसमें नहीं दिया। वो बयानात हैं हमारे मीडिया में, बेशक अच्छी तरह से ना आए हों, उन्होंने बहुत फ्रेंडली स्टेटमेंट्स नहीं दी। अब गल्फ़ कंट्रीज़ की तरफ आप जाते हैं, बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जैसे कुवैत है, बहरीन है, कतर है, इन्होंने तो उसके बारे में कोई स्टेटमेंट जारी ही नहीं की, बिल्कुल न्यूट्रलिटी इन्होंने अडॉप्ट करके रखी कि बात ही नहीं करनी इसके बारे में। सऊदी अरबिया के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर था, शाह महमूद कुरैशी खुद चले गए थे रियाद, उन्होंने जाके बात की वहाँ पे। उन्होंने बड़ी एक टेम्पर्ड, बड़ी एक वाटर डाउन से करके एक सॉफ्ट से स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि हम अर्ज करते हैं, फेवर करते हैं कि डायलॉग होना चाहिए और कुछ इंटरनेशनल कमिटमेंट से उनको भी ध्यान में रखा जाए, इस तरह से करके उन्होंने कह दिया और बात ख़त्म हो गई। यहाँ यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने तो इन्होंने ऑफिशियल स्टेटमेंट दे दी। इन्होंने कहा कि ये अंदरूनी मामला है हिंदुस्तान का और ये अंदर किसी स्टेट की ऑटोनॉमी रिवोक करें, वहाँ पे ज़्यादा ऑटोनॉमी दें, किसी स्टेट को यूनियन टेरिटरी बनाएं या यूनियन टेरिटरी को स्टेट बनाएं, हम उसमें क्या कर सकते हैं। इस किस्म के तल्लुकात हैं प्राइम मिनिस्टर साहब ने डेवलप किए हैं, मोदी साहब ने अपने पहले दौर के बाद शुरू किया उन्होंने, तो ऐसे रिलेशनशिप गल्फ़ कंट्रीज़ में। मेरा ये मानना है कि India's best friends abroad at this point in time and Prime Minister's personal best friends abroad at this point in time are the Islamic countries. आपने बाकी ट्रंप का पिछले दिनों वो जो दवाई के लिए जब मांग रहे थे तो वो किस तरह से उन्होंने आंखें दिखानी शुरू कर दी, आपने वो सब देख लिया होगा। आज क्या, आजकल क्या हो रहा है कि जिस तरह से ये कोरोना के बाद हमारे मुल्क में बहुत सारी टेलीविज़न ने जिस तरह से सोशल मीडिया ने जो बातें की, उससे गल्फ़ कंट्रीज़ में एक नया नरेटिव, वहाँ पे एक नई बात हो रही है कि ये हिंदुस्तान में क्या हो रहा है, कोरोना को कहाँ मुसलमान बना के बिठा दिया, Corona Khan, कोरोना जहाद, कोरोना कोरोना फलां, कोरोना फलां, ये क्या बात हो गई। और गल्फ़ कंट्रीज़ में एक बड़ी तादाद में हिंदुस्तान के लोग वहाँ पे काम करते हैं, 10-12 मिलियन के करीब लोग काम करते हैं वहाँ पे। यहाँ पे कि जो यूनाइटेड अरब, जो अरब पेनिनसुला पूरे में बहुत ज़्यादा लोग हैं, सऊदी अरबिया में बहुत ज़्यादा लोग हैं। ये जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है उसके लिए ये कहा जाता है, इसकी एक बड़ी खूबसूरत कहानी आपको पता होगी कि यूएई की जो अपनी ओरिजिनल आबादी है वो टोटल आबादी का लगभग 15-16 परसेंट है, बाकी चौरासी पचासी परसेंट जो लोग हैं वो दुनिया भर से आकर वहाँ पे काम करते हैं, बसे हुए हैं, उसकी वजह से है। उस चौरासी पचासी फ़ीसदी में से जो इंडियन और पाकिस्तानीज मिलकर जो है वो 56 परसेंट पॉपुलेशन बनाते हैं। अब जो इंडियंस का है वो कहा जाता है कि for every local Arab in the Gulf countries there are three Indians, यानी एक जो लोकल है उसके पीछे तीन के तीन गुना ज़्यादा हिंदुस्तानियों की ही आबादी है वहाँ पे। पिछले कुछ दिनों में जो जिस तरह से इंडिया में चल रहा था यहाँ पे कि बड़े कैजुअल से कार्टून बन रहे हैं, बहुत रिस्पॉन्सिबल लोग कार्टून बना रहे हैं और उसको वो सब्ज़ वर्दी कार्टून को पहना के उसके ऊपर चांद सितारा वगैरह बना के कांटे वांटे यहाँ पे लगा के कहते हैं ये देखिए जी कोरोना जा रहा है सड़क में, कहीं पे कोरोना को बुरका पहनाया हुआ है, कहीं पे कुछ किया हुआ है। जो वहाँ पे हैं गल्फ़ कंट्रीज़ में बहुत सारे लोग जाते तो यहीं से है ना, तो उन्होंने भी वहाँ पे ऐसा ही करना शुरू कर दिया। वहाँ पे सात आठ लोग जो सीनियर टॉप एग्जीक्यूटिव लेवल की पोजीशंस के ऊपर हैं, they have lost their jobs. पिछले पाँच छः दिनों में उनको सैक कर दिया गया वहाँ पे, क्योंकि 2005 से वहाँ पे एक कानून है कि रिलीजन को लेकर आप किसी का मजाक नहीं उड़ाएंगे और जो टॉलरेंस का उन्होंने कभी इस किस्म की जो इंटॉलरेंस है कि बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अब और भी बहुत सारे इश्यूज़ हैं जहाँ पे गल्फ़ कंट्रीज़ इंडिया के साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेट कर रही हैं। उन्होंने कहा है कि जो लोग हैं यहाँ से वो बाहर जाएं, अपने घरों को वापस चले जाएं। यहाँ पे लॉकडाउन है, यहाँ पे कहते हैं कि हम उनको वापस नहीं ले सकते, बावजूद उसके वो उनका कानून है कि लोग वापस अपने मुल्कों में जाएं। हमारा कानून है कि लॉकडाउन के दौरान लोग नहीं आ सकते, फ़्लाइट्स भी बंद हैं, तो उन्होंने उसका भी वहाँ पे ध्यान रखा हुआ, डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर बातचीत चल रही है।
लेकिन जो एक वाइडर जो नरेटिव है, वाइडर डिस्कशन है जो इस वक्त अरब कंट्रीज़ में आप मीडिया उठाकर देख लें, उनके अखबारात उठाकर देख रहे हैं, वो रिग्रेट कर रहे हैं कि ये कोरोना को रिलीजन के साथ अटैच करके क्यों दिखाया जा रहा है। मोस्ट रिसेंट एग्जांपल थी कि बीजेपी के एक बहुत बड़े फायर ब्रांड मेंबर पार्लियामेंट हैं तेजस्वी सूर्या, उनका एक बहुत पुराना ट्वीट 2015 का ट्वीट वो कहीं अरबियों ने निकाला और दो दिन से ज़बरदस्त डिमांड आ रही थी, बीजेपी को डायरेक्टली अपील की जा रही थी, प्राइम मिनिस्टर साहब को डायरेक्टली अपील की जा रही थी कि अगर हमारे साथ आपके इतने तल्लुकात हैं, हम आपकी इज़्ज़त करते हैं, आप भी अगर हमारी इज़्ज़त करते हैं तो तेजस्वी सूर्या को आप सैक कर लीजिए। तेजस्वी सूर्या ने 2015 में जो अरब विमेन हैं, अरब ख़वातीन हैं, उनके लिए एक बहुत ही बदज़ेब बयान दिया था और सेक्सुअलिटी के एतबार से उन्होंने एक बयान दिया था। वो असल में देखा जाए तो वो रिलीजियस सेंटिमेंट को हर्ट करता है, लेकिन वो बिगोटरी उसमें कम थी, मिसोजनी उसमें ज़्यादा थी। तेजस्वी सूर्या को जाना जाता है कि वो औरतों को लेकर, औरतों के हकूक़ को लेकर उनके व्यूज़ कोई बहुत अच्छे नहीं है। अब जाकर कल देर शाम को तेजस्वी सूर्या ने वो पुराना ट्वीट ढूंढकर डिलीट किया है, लेकिन वहाँ पे डिस्कशन सारी चल रही है। गल्फ़ कंट्रीज़ के साथ हमारे तल्लुकात बने रहे हैं, पॉलिटिकली भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इकनॉमिकली भी बहुत इंपॉर्टेंट है। लगभग 10 बिलियन डॉलर का हमारा बायलैटरल ट्रेड भी है और मैंने देखा कि बताया आपको कि लोग वहाँ पे कितने हैं हमारे। और यहाँ पे जम्मू कश्मीर के मामले में भी जब प्राइम मिनिस्टर का सबसे पहला दौरा उसके बाद हुआ था तो वो यूएई में हुआ था और उन्होंने कितनी कमिटमेंट दी थी कि हम वहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी करेंगे। ये अगर बने रहें ये तल्लुकात, ये ज़्यादा अच्छे हैं। एक चीज़ हमने बहुत बड़ी सेलिब्रेट की है पिछले पाँच छः साल में कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने, मोदी साहब ने जितना इंडिया का स्टेटस एलिवेट किया है आलमी सतह पे, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के ऊपर, इतना शायद नेहरू ने, इंदिरा गांधी ने, राजीव ने, नरसिम्हा ने या वाजपेयी साहब ने, किसी ने इतना स्टेटस एलिवेट नहीं किया। यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है, इसका, इस बात के ऊपर हम फ़ख्र भी करते हैं। ये स्टेटस अगर एलिवेट किया है तो बहुत बेहतरीन तल्लुकात के साथ ये स्टेटस एलिवेट किया है। कौन हिंदुस्तान हिंदुस्तान के अंदर हिंदुस्तान परस्त, हिंदुस्तान से प्यार करने वाला ये चाहेगा कि हमारी ग्लोबल इमेज है वो ख़राब हो जाए? वो नहीं होनी चाहिए। और लिहाजा हमें उन सारी चीज़ों से, उन सारी हरकतों से पहले सोचना चाहिए कि ये हम यही नहीं कर रहे हैं, इसकी बात दुनिया भर में भी जा रही है। यहाँ पे कुछ माहौल इस किस्म का है कि नेशनल इंटरेस्ट में बहुत सारे गुनाह माफ़ भी कर दिए जाते हैं, जो अगर आप अदालतों में ले जाएं तो कानून सख्त से सख्त सज़ा देगा। बहुत सारे मामले नेशनल इंटरेस्ट में माफ़ भी कर दिए जाते हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कानून जिनकी इजाज़त नहीं देता वो नेशनल इंटरेस्ट में कर भी दिए जाते हैं। क्या ये नेशनल इंटरेस्ट नहीं है कि हिंदुस्तान की इज़्ज़त दुनिया भर में बहाल रहे? और हिंदुस्तान की इज़्ज़त बहाल रखने के लिए हम ये कोरोना के आगे जो सरनेम हमने लगाया हुआ Corona Khan, इसको हम ड्रॉप कर दें और इसको बीमारी को, वायरस को वायरस के तौर पे ही देखें।
ये मेरे ख्याल से इसके ऊपर सोचेंगे तो बहुत बेहतर बात रहेगी। आज का एपिसोड देखने के लिए बहुत शुक्रिया।